हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सब काप के अपने चैनल पेदेकैडमी में आज की वीडियो में हम एलेक्शन सीन पर रिपोर्ट राइटिंग की स्टड़ी करने वाले हैं रिपोर्ट राइटिंग पर अभी तक हमने तीन वीडियो बनाई हैं सबसे पहले वाले वीडियो में हमने बात की थी रिपोर्ट क्या होती है कितने वरकार क्यों होती है और रिपोर्ट राइटिंग का फॉर्मेट help of the following clues, prepare or write up on an election scene, जो following clues या फिर inputs आपको दिये हैं, उनका यूज करके आपको election scene पर एक report write up करनी है, हमें inputs दिये है, long queue of voters, मद्दाताओं की लंबी, कतार, polling officers, polling agents, indy level ink, indy level ink, देखिए, indy level यानी होता है आपका admit और ink यानी होता है आपका सिहाई, उसके बाद evm machine, electronic voting machine, ये inputs दिये हैं, इनका यूज करके आपको report write up करनी है, तो चलिए start करते हैं, सबसे पहले आपको heading डाल देनी है, जो भी आप report लिखना है, उसकी board letters में आपको heading डाल देनी है, तो election scene, फिर आपको formatting करनी है, formatting करते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको हमेशा copy के left hand side पर ही formatting करनी है, सबसे पहले आपको date लिख देनी है, उसके नीचे आपको place लिखना है, देखिए date और place अगर आपके question में mention है, तो आपको बो लिखना है, अगर नहीं है mention, तो आप अपने मंच से कुछ भी लिख सकते हैं, उसके बाद आपको जो inputs दिये हैं, उनका use करके report write up करनी होती है, उसके नीचे आपको name लिखना होता है, जो report लिख रहा है उसका, और address लिखना होता है, जो report लिख रहा है उसका, देखिए इसमें चीजें mention नहीं हैं, तो आप अपने मंच से लिख सकते हैं, question आपको careful, read करने को मैंने इसलिए बोला है, क्योंकि आपको अगर उसमें mention हैं चीजें, जैसे कि date, place, name और address, तो आपको बोलिख नहीं होगी, अगर नहीं है mention, तो आप अपने मंच से कुछ भी लिख सकते हैं, तो हमारे question में चीजें mention नहीं थी, तो हम अपने मंच से लिखेंगे, date आप कुछ भी डाल दीजी, place आप कुछ भी डाल दीजी, अगर mention नहीं है, उसके बाद हमें start करते हैं, जो अपनी बारी का इंतिजार कर रहे थे, इन फ्रेंट अप दा पोलिंग बूथ, देर वाज लॉंग क्यूँ और पीपल बेटिंग फो देर टन तो गो इन, उसके बाद, इन्साइड दा बूथ, देर बार कपल अप पोलिंग ऑफिसर, एंड अप प्रेसिडिंग ऑफिसर ओन वन साइट, एंड सम पोलिंग एजन्ट ओन दा अधर साइट, देखे, पोलिंग ऑफिसर एंड पोलिंग एजन्ट, आपको इन्पुट्स दिये थे तो आपको इंक्लूट करना था, तो हमने कर दिया, इन्साइड दा बूथ, देखे, प्रेसिडिंग ऑफिसर होता है, जो पोलिंग ऑफिसर को कंट्रोल करता है, और जो पोलिंग एजन्ट को कंट्रोल करता है, और सारा जो एलेक्शन सीन होता है, उसको कंट्रोल करता है, उसे preceding officer हम कहते हैं पीठा सीन अधिकारी हिंदी में आप बोलें तो तो बूत के अंदर मद्दान अधिकारी होते हैं एक तरफ पीठा सीन अधिकारी और दूसरी तरफ कुछ मद्दाता मद्दान एजेंट थे जो एजेंट्स होते हैं वो इलेक्सन कराने में help करते हैं Inside the booth there were a couple of polling officer and a preceding officer on one side and some polling agents on the other side तो हमें input दीए थे मद्दान officer and polling agents तो यहाँ पर हमने उनका यूज कर लिया उसके बाग a polling officer was checking the voter's name, marking it and demanding proof of identification एक मद्दान अदिकारी मद्दादा की नाम की जाच कर रहा था उसे चिन्नित कर रहा था और पैचान पत्र मांग रहा था एक पोलिंग ऑफिसर बाज चेकिंग दा बोटर स्नेंप, मार्किंग इट एंडेमांडिंग प्रूप ऑफ आइडेंटिफिकेशन मद्दन अदिकारी मद्दाता के नाम की जाच कर रहा था उसे चिन्नीत कर रहा था और पैचान पत्र मांग रहा था और एक अन्यादिकारी था वो बाए हाथ के बोटर इंडेक्स फिंगर पर एक अमिट से अई लगा रहा था देखे अंगूटे की बाजी वाली जो उंगली होती है उसको हम index finger बोलते हैं उस पर इंडिलेवल इंक यानिकी amidst याई लगा दी जाती है यह इसलिए होती है ताक कि आप दुबारा से बोटिक नहीं कर सकते हैं वो जल्दी नहीं मिटती है उसके बाद then the preceding officer asked him to go into the boating box where he had readied the electronic boating machine for him to boat पीटासी नादिकारी ने उन्हें boating box में जाकर बोट देने को कहा जहां electronic boating machine लगी हुई थी the voter bent in pressed the button of his choice and left the booth मददाता अंदर गया अपनी पसंद का बटन दवाया और बूस से बाहर निकल गया उसके बाद हमें लिखना होता है नेम इसमें कुछ भी mention नहीं था तो मैंने अपने मन से कपिल सा बर्मा लिख दिया address address कुछ अपने मन से लिख सकते हैं अगर mention नहीं है तो house number 12 कभीर नगर विदीसा ऐसा सब मैंने लिख दिया तो देखिए हमें inputs दिये थे मददातां की लंबी कतार, मददान अधिकारी, polling agent, amidst CI और ebm machine इनका यूस करके हमें election scene पर report write-up करनी थी हम एक बार फिर से देख ले देखिते हैं, तो सबसे पहले हमें formatting करनी होती है, formatting हमें अविसा copy के left hand side पी करनी होती है, formatting करते बाग आपको याद रखना होता है, सबसे पहले आपको date लिखना होती है, उसके नीचे आपको place लिखना होता है, अगर आपको question में नहीं mention है तो आपने मन से लिख सकते हैं उसके बाद आपको inputs का use के report write up करनी होती जो inputs आपको दिये होते हैं question में उन सबका use करना होता है आपको कोई भी input छोड़ना नहीं होता है उसके नीचे आपको name लिखना होता है फिर address लिखना होता है यह चीज़ें को आपको ध्यान रखना होता है अगर आपको पूरे marks report writing में चाहिए है तो उसके बाद in front of the polling booth there was a long queue of people waiting for their turn to go in inside the booth there were a couple of polling officers and a preceding officer on one side and some polling agents on the other side मद्दान के अंदर के सामें लोगों की लंबी कतार लगी होई थी जो अपनी बारी का इंतेजार कर रहे थे booth के अंदर मद्दान अधिकारी होते हैं एक तरफ पीटा सी अधिकारी और दूसरी तरफ कुछ मद्दान एजेंट थे देखिए मद्दान एजेंट भी कुछ होते हैं ताकि जो हमारा election है वो smoothly conduct हो सके उसके बाद a polling officer बाज checking the voters name marking it and demanding proof of identification एक मद्दान अधिकारी मद्दाता की नाम की जांच कर रहा था उसे चिन्नित कर रहा था और पैचान पत्र मांग रहा था the other polling officer was putting an indelible ink on the voters index finger of the left hand एक अन्य अधिकारी बाए हाथ की voter index finger पर एक अमिट साही लगा रहा था देखिए जो आपकी left hand होता है उसके अंगोटे की बाजी वाली उंगली होती होसे हम index finger कहते है then the preceding officer asked him to go into the voting box where he had readied the electronic voting machine for him to vote पीटा से नधिकारी ने उन्हें voting box में जाकर बोट देने को कहा जहाँ electronic voting machine लगी हुई थी उसके बाद the voter bent in pressed the button of his choice and left the booth मद्दा ता अंदर गया अपनी पसंद का बटन दवाया और बूट से बाहर निकल गया उसके बाद आपको name और address लिखना होता है name हमारे question में mention नहीं था हमने अपने मन से कुछ भी लिख दिया अगर question में mention होता तो यहां में name लिखना होता address हमारे question में mention नहीं था हमने कुछ भी लिख दिया अगर mention होता तो वो हमें लिखना होता